यह इसमें देखो किना कालर आ गया है असलाम अलेकूम हाई एवरीवन वेलकम बेक टो माई यूटूब चैनल चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगी लाइक कर आज बहुत ही अच्छा विलाग होने वाला है आज मैं बनाओंगा पुकावडा रेस्पी यह बहुती टेस्टी और बहुती बहुती बहतरीन रेस्पी होते है इसके लिए बेसन आलू प्याज हरी मिर्च वगएरा निमक और मिर्च होना जुरूरी है हम आपने घार में आराम से इसे बना सकते हैं बहुती इली यह कोई बहुत मुछल काम नहीं है आप मैं प्याज काटता हूँ बृट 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 अब मन आलू काटता हूँ प्याज मैंने काट दिया हरी मिरिस में काटता हूँ दो कुटोरी में मैदा डालता हूँ अब मैं डालता हूँ मिठा सोडा मैं जेरा डालता हूँ इसमें चुटकी बर में कुलूंजी डालता हूँ, निमक, स्वाद के अनुसा, अब में अजवेन डालता हूँ, इससे काफी टेस्ट भढ़ जाता है, कटी हुई धनिया, हाथ बिल्कुल साफ करने हैं, उसके बाद पानी डालना है इसके उपर, जितना जुरुत हो उतना भी पानी ड करता हूँ, मेरा ये गोल जो है, बिल्कुल त्यार हो चुका है, ये मिक्स हो गया, पूरा सब मटीरियल, आप में बनाऊंगा, पकवडे आराम से, ये देख लो, ये इजी काम है, बिल्कुल इजी काम है, अपनी फैमिली, अपनी बच्चों के लिए आप आराम से घर में त सकते हैं, ये देखो, ये बन रहे हैं पकवडे रेस्पी, बहतरीन, टेस्टी, इसमें देखो किना कालर आगाया ये, क्या बात है, वाव, क्या मज़ेदार बन रहे है, आपने हीड जो रखनी है, मीडियम रखनी है, अच्छी तरह से इनको पकाना है, जो भी डिशिज हम त्यार करते हैं, अपने घर में अगर करेंगे, तो क्या मज़ा, बहुत ही मज़ा आता है, बनाने में भी और खाने में भी, ये कोई मुश्कल काम नहीं, बहुत ही आसान काम है, ये त्यार हो रहे हैं, अब पकवडे, पूरा रेड कलर आगाया है, इनमे इनका रंग जो है प्रोन हो गया, अब मैं आश्ता आश्ते इनको साइड करता हूँ, आप चटनी भी बना सकते हैं, चटनी के साथ बहुत ही मज़ा आता है, जब ये लगबग अब त्यार हो चुके हैं, इनका कलर भी देखो कि ना मज़ेदार हो कि ना खूसर दा रहा है, एह देखो, आज मैंने अपने हाथों से बहतरी, टेस्टी, लजजीज, मज़ेदार, जाइकादार, पकावड़े रेस्पी त्यार किये, आप ये आपने घर में त्यार कर सकते हैं, क्या ही मज़ेदार है, क्या बात है, वाओ, आप भी बनाए अपने घरों में, आपने फैमिली के लिए, आज पकावड़े रेस्पी आपको कैसा लगा, चैनल पर नए हसाब सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी, लाइक करें, फिर हाजर होतें नए वीडियो के साथ तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफिस, बाई बाई